Hello students, welcome to Competition Community's YouTube channel. Competition Community के यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है Pranjal Singh and I am the faculty of law in the Competition Community. और आज आप सभी स्टूडेंट्स के लिए मैं लेके आया हूं हमारे छत्तीसगढ़ एक्साइज एक्ट यानी कि छत्तीसगढ़ आबकारी अधिनियम का एक और वीडियो लेक्चर। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम डील करने वाले हैं Chapter 7A of the Excise Act, जो कि डील करता है सेक्शन 49A को, जो कि एक स्पेसिफिक पनिशमेंट के बारे में बताता है। अब सर एक वीडियो लेक्चर में केवल एक सेक्शन? जी हाँ, वो इसलिए क्योंकि ये सेक्शन थोड़ा सा बड़ा है और आमतौर पे आप लोग बहुत ज्यादा कंफ्यूज हो जाते हैं इस सेक्शन में, क्योंकि इसमें पनिशमेंट्स दो फॉर्म में डिफाइंड है। तो इसको बड़े आसान शब्दों में हम समझने की कोशिश करेंगे और आज के इस वीडियो लेक्चर को हम आगे बढ़ाते हैं। तो हम पढ़ रहे हैं छत्तीसगढ़ एक्साइज एक्ट 1915, जिसमें अभी हम देखने वाले हैं Chapter नंबर 7A, जिसका सेक्शन 49 है। इसमें 49B भी था जिसको अब ओमिट कर दिया गया है, अब वो आपको बेयर एक्ट में नहीं दिखेगा। हालांकि आपको वहां पे ऐसे तीन स्टार मार्क दिख जाएंगे जो कि ये बताते हैं कि ये ओमिटेड है। ये क्या कहता है 49 है, ये कह रहा है penalty for import etcetera of liquor unfit for human consumption और फॉर अल्टरिंग और attempting to alter denatured spirituous preparations. ये बात कर रहा है एक तरह की के पेनाल्टी से। अब वो पेनाल्टी किन किन चीजों की हो सकती है उसको हम आगे देखते हैं। ठीक है सर, तो जो हमारा सेक्शन 49A जिसको हम डील करने वाले हैं, ये बात कर रहा है हुएवर। पहला शब्द आपको आपकी बेयर एक्ट में जो लिखा हुआ दिखेगा वो दिखेगा हुएवर। क्या कह रहा है ये whoever? Point number A, import, export, transport, manufacture, collect, possess bottles और सेल्स एनी लिकर। अभी क्या कह रहा है कि अगर कोई इंसान क्या कर रहा है, import, export, transport, bottle, manufacture, यानी कि वो बना रहा है, बेच रहा है, भेज रहा है, कहीं से मंगा रहा है कोई ऐसी शराब या कोई ऐसा इंटॉक्सिकेंट जो कि इस एक्ट में आता हो जो कि अलाउड ना हो या इलीगल हो या ह्यूमन कंजम्पशन के लिए सही ना हो। दूसरा क्या है, ऑल्टर्स और attempts to alter any denatured spirit और डीनेचर्ड स्पिरिचुअस प्रिपरेशन। अब आप में से कई लोग बोलेंगे ऑल्टर का मतलब क्या है? ऑल्टर का मतलब होता है छेड़छाड़ करना। मान लेते हैं हमें यह पता है कि चाय बनाने के लिए दूध चाहिए, चीनी चाहिए, चाय पत्ती चाहिए और पानी चाहिए। अब हमने क्या किया, उसके अंदर अगर थोड़ा सा हम हींग भी डाल दें तो क्या वो चाय के लिए सही है? क्या उससे चाय बनेगी? नहीं बनेगी ना, खराब होगी। तो उसमें क्या हुआ, मैंने हींग डाल के उस चाय के कॉम्पोजिशन को ऑल्टर किया। तो यहां पे भी यही कह रहा है कि ये जो स्पिरिट होती है, जो मैं पिछले कई वीडियो लेक्चर्स में आपको बता चुका हूं कि स्पिरिट का मतलब क्या होता है, बहुत ही कॉन्सेंट्रेटेड फॉर्म ऑफ अल्कोहल, वो या उसके प्रिपरेशन में किसी भी प्रकार की कोई मिलावट करी जिससे कि उसका कॉम्पोजिशन खराब हुआ और वो ह्यूमन कंजम्पशन के लिए सेफ नहीं बचा। ये हुआ बी पॉइंट। सी पॉइंट क्या है, has in his possession any spirit और डीनेचर्ड स्पिरिचुअस प्रिपरेशंस। इसके पोजेशन में ऐसा कोई चीज है जो कि ह्यूमन कंजम्पशन के लिए ठीक नहीं है, और या फिर उसके पास ह्यूमन कंजम्पशन के लिए अगर है भी वो ठीक तो भी वो तब है जब उसके पास अलाउड नहीं है वो चीज रखना, यानी कि या तो उसके पास कोई गलत चीज है या तो उसके पास कोई सही चीज है, लेकिन वो उस सही चीज को रखने के लिए हकदार नहीं है। और उसके बाद डी क्या कह रहा है, मिक्स डीनेचर्ड स्पिरिट और सच ऑल्टर्ड डीनेचर्ड स्पिरिट और denatured spirituous preparations with portable spirit. यानी कि आप इसको आसान भाषा में समझने की कोशिश करें तो इसका मतलब यह है कि डीनेचर्ड स्पिरिट एक टाइप की दूसरे टाइप ऑफ डीनेचर्ड स्पिरिट के साथ क्या कर दिया गया, उसको मिक्स कर दिया गया या किसी पोर्टेबल स्पिरिट के साथ मिक्स कर दिया गया, यानी कि एक शराब से दूसरी शराब को मिक्स कर दिया। आप केवल इतना समझिए। तो इस तरह की चीजें जो कि ह्यूमन कंजम्पशन के लिए गड़बड़ है। अब ये जो चार पॉइंट है ये क्या कॉन्टेक्स्ट बनाने की कोशिश कर रहे हैं, इसको समझने की कोशिश करते हैं। ये आपको केवल ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि कभी भी कोई ऐसी शराब का मैन्युफैक्चर किया जाए या उसको बनाया जाए या उसको दूसरी शराब के साथ मिक्स किया जाए, उसके कॉम्पोजिशन को बिगाड़ा जाए या ऐसे जो गड़बड़ चीजें हैं वो किसी इंसान के पास पाई जाएं, तो ये सब अपराध माना जाएगा। और अपराध क्यों माना जाएगा? क्योंकि ये ह्यूमन कंजम्पशन के लिए गड़बड़ है। सेक्शन 49 ए स्पेसिफिकली किसके बारे में बात करता है? बहुत ही ग्रीवियस पनिशमेंट के बारे में बात करता है, क्योंकि ये बहुत ही ग्रीवियस अपराध है। अपराध ग्रीवियस क्यों है? क्योंकि इसमें जो है जिक्र किया गया है कि अगर शराब पीने से किसी की मृत्यु तक हो जाती है तो उसके लिए भी अपराध कितना होगा। तो आगे बढ़ते हैं और हमारा कॉन्सेप्ट तुरंत क्लियर हो जाएगा कि ये सेक्शन क्या कह रहा है। अब यहां पे आपकी दो टेबल्स बनेंगी, कई बेयर एक्ट्स में टेबल दी होंगी, कई बेयर एक्ट्स में नहीं दी होंगी। इसको हम कहते हैं टेबल नंबर वन, ये सबसेक्शन वन के अंडर में ही आती है। ये क्या बता रहे हैं कि अगर कोई इंसान पिछले दिए गए चार कैटेगरीज में जो हमने देखा, यहां पे इन चार कैटेगरीज में अगर कोई अपराध करता है तो उसकी सजा कितनी होगी। तो अगर उसने कोई काम किया जो कि अनफिट फॉर ह्यूमन कंजप्शन है, यानी कि अगर उसने कोई शराब बनाई, मिक्स करी, भेजी, लाई गई और उसको देखा गया और पता चला कि ये ह्यूमन कंजम्पशन के लिए ठीक नहीं है, तो उसको सजा कितनी मिलेगी? दो महीने से दो साल तक की सजा मिल सकती है और साथ ही साथ उसके ऊपर फाइन लगाया जा सकता है। अगर पाई जाए, यानी कि शराब मिल गई और पता चला कि ये शराब गड़बड़ है, इससे दिक्कत हो सकती है, तो ये सजा है। अगर उस शराब को किसी ने पी लिया और उसको क्या हो गई, इंजुरी हो गई, देखिए causes injury to human being, यानी कि इंजुरी हो चुकी है, यहां पे होने की पॉसिबिलिटी है, इंजुरी होने से पहले शराब मिल गई, तो हमारी जो क्लॉज वन है वो अप्लाई होगा। जब इंजुरी हो चुकी है तब क्लॉज टू अप्लाई होगा और यहां पे सजा कितनी है, चार महीने से चार साल तक की सजा है, जस्ट मल्टीप्लाई बाय टू हो गया और साथ ही साथ फाइन, एडिशन में फाइन है। अब हमारे पास तीसरी कैटेगरी क्या है कि यहां पे शराब पी ली गई और उसकी डेथ हो गई, यानी कि यहां पे शराब केवल मिली थी, अभी तक लोगों तक पहुंची नहीं थी और उसको चेक करके पता चला गड़बड़ है, तो दो महीने से दो साल। यहां पे किसी ने पी ली और उसको इंजुरी हो गई, पेट खराब या कोई दिक्कत, तो क्या हुआ, चार महीने से चार साल। और उसके बाद तीसरी और सबसे इंपॉर्टेंट कैटेगरी क्या है, वो है कि अगर किसी पर्सन की डेथ हो जाए उस शराब को पीने के बाद तो सजा कितनी है, दो साल से दस साल और साथ ही साथ फाइन। ये बात आपको क्लियर रखनी है, लेकिन अभी बात यहां पे खत्म नहीं हुई है, इसके आगे भी हमारे पास कुछ है। क्या है सर, चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद आता है सबसेक्शन टू। सबसेक्शन टू और कुछ भी नहीं, केवल इतनी सी बात बताता है कि अगर यही सेम अपराध कोई रिपीट कर दे, यानी कि एक बार वो कर चुका था, उसको जितनी सजा मिलनी थी पिछली वाली टेबल में अगर देखा जाए, अगर ये सब सजा वो काट के आ चुका है, मान लेते हैं इस कैटेगरी में उसने चार साल तक की मैक्सिमम पनिशमेंट काट ली, दोबारा आके उसने फिर से वही काम किया, तो जो सेकंड सब क्लॉज है वो बात करता है कि अगर सबसिक्वेंट टाइम उसको इंप्रिजनमेंट हुआ तो कितना होगा। तो सबसिक्वेंट टाइम अगर अनफिट फॉर ह्यूमन कंजम्पशन में पकड़े गए तो छह महीने से चार साल सजा बढ़ रही है, साथ ही साथ फाइन। अगर उसने ह्यूमन बॉडी में कोई इंजुरी क्रिएट करी तो फिर एक साल से छह साल सजा फिर से बढ़ी प्लस फाइन, और अगर डेथ हो गई तो लाइफ इंप्रिजनमेंट भी हो सकता है और पांच से दस साल तक भी हो सकता है। और ये हमारा प्लस फाइन के साथ है। तो ये था हमारा सेक्शन 49 है जो कि बात करता है कि अगर कभी किसी ह्यूमन बॉडी को नुकसान पहुंचे तो हमें क्या करना चाहिए। आई होप ये वीडियो लेक्चर आपको समझ में आया और, और अगर अभी भी आपके मन में कोई डाउट रह गया है तो आप हमें इस वीडियो लेक्चर के कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, हम आपका डाउट वहां पे क्लियर कर देंगे। अगर आपके मन में किसी और सेक्शन को लेकर कोई डाउट है तो आप वो भी हमें बता सकते हैं, हम कोशिश करेंगे कि आपके लिए एक वीडियो लेक्चर उसको लेकर आ जाए। अब जाने से पहले एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन देते हुए जाना चाहता हूं, वो क्या है सर? वो ये है कि हमें जैसा पता है कि छत्तीसगढ़ जुडिशरी का नोटिफिकेशन आ चुका है, ADPO का नोटिफिकेशन आने वाला है, अभी हमारी मेंस की तैयारी चल रही है। तो Competition Community जिसका सेंटर है बिलासपुर के मंगला चौक में, वहां पे ADPO की नई बैच शुरू हो चुकी है। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो आप उसमें एडमिशन ले सकते हैं। सिविल जज की नई बैच आने वाली है, एक और एक दो बैच हमारी पहले से चल रही है, अगर आप चाहें तो उसमें एडमिशन ले सकते हैं। और उसके साथ ही साथ बात यहाँ पे खत्म नहीं होती है सर, मेंस की भी स्पेसिफिक बैच हमारे Competition Community में चल रही है। तो अगर आप में से किसी को भी इंटरेस्ट है तो आप हमारे दिए गए नंबर्स पे कॉल कर सकते हैं जो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप हमारे ऑफलाइन सेंटर को Visit कर सकते हैं और अगर आप चाहें तो हमारी वेबसाइट जो कि है commetition community dot com पे जाके आप सारी चीजों को चेक कर सकते हैं। अगर अभी भी आपके मन में कोई डाउट है तो आप सीधे इस वीडियो लेक्चर के कमेंट सेक्शन में डाल दीजिएगा, आपको हमारी टीम पिंग कर देगी। तो मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए all the very best, keep studying hard and keep stay motivated. Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर Visit करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम कोको।